Hi guys, good evening. Hope you all are doing well. So guys, अभी आप अगर देख रहे होंगे NFTs की धूम मची हुई है सब जगह, हर कोई N F T, N F T, N F T बोल रहा है। क्या है N F T? For those people who are new, जिनको nft का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, मैं आपको एक बहुत छोटे से एग्जांपल से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। सपोज़ आपके पास कोई रेयर कॉइन है, जैसे कि पहले लोग कॉइन्स कलेक्ट करते थे, आपको लग, आपको लगता है कि ये कॉइन रेयर है और इस कॉइन की जो वैल्यू है वो लाखों रुपए में हो सकती है। आपके किसी फ्रेंड के पास एक कोई दूसरा कॉइन है, तो आप अगर अपना कॉइन अपने फ्रेंड से अगर आप एक्सचेंज करना चाहो, जिसमें उस कॉइन की एग्जैक्ट वैल्यू आपने डिसाइड करनी है, या अगर मैं आपका कॉइन बाय करना चाहूँ तो उस कॉइन की वैल्यू आप डिसाइड करोगे, उस कॉइन की कोई स्पेसिफाइड वैल्यू नहीं होती। अगर हम किसी टोकन की बात करें, बिटकॉइन की या बीएनबी की या किसी भी और टोकनाइज्ड एसेट की बात करें, तो हर एक टोकन की एक स्पेसिफिक वैल्यू होती है। अगर बिटकॉइन की हम बात करें तो उसकी वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स है, तो वो स्पेसिफिक है। अगर आपके पास एक बिटकॉइन है, मेरे पास भी एक बिटकॉइन है, तो दोनों की वैल्यू बराबर है। लेकिन NFT is a non fungible token, यानी कि आपके पास जो nft है उस nft की प्राइस आप डिसाइड कर सकते हो डिपेंडिंग अपॉन फ्यू एट्रीब्यूट्स। पहला कि वो nft के क्या एट्रीब्यूट्स हैं, उसकी रेयरिटी कितनी है, क्या वो nft रेयर है, उसके मिंट्स कितने हुए थे, फाइव मिनट्स थे, टेन मिनट्स थे, या कॉमन है, हज़ारों मिनट्स हैं, उस पर डिपेंड करता है। सपोज़ कोई nft है जिसके सिर्फ पाँच मिनट्स हैं, उन पाँच मिनट्स में से सिर्फ एक nft आपके पास है और आप उसे सेल कर रहे हो, बाकी और लोग उसको सेल नहीं कर रहे, तो उस nft की वैल्यू ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा हो जाएगी, क्योंकि जो मार्केट प्लेस पे अवेलेबल है वो सिर्फ एक ही है जो आप सेल कर रहे हो। इसे आप ऐसे भी कंपेयर कर सकते हो कि आपके पास कोई बहुत रेयर नोट है या कॉइन है जो कि सर्कुलेशन में अभी नहीं है और आपके पास है, लेकिन आप उसके लाखों रुपए मांग रहे हो और जो खरीदने वाला पर्सन है वो आपको रेडी है लाखों रुपए देने के लिए उस कॉइन को हासिल करने के लिए। तो आप भी nft को इस तरीके से आप समझ सकते हो। तो अब सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि हमें कौन सी nft बाय करनी चाहिए, और nft बाय करने का कुछ पर्पस, कुछ यूज़ केस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप ऐसे ही कोई nft बाय कर लो कि अभी हम बाय कर लेते हैं, इस फ्यूचर में इसकी प्राइस बढ़ेगी, ऐसा ज़रूरी नहीं है। हो सकता है आप कोई ऐसी nft बाय कर लो जो आपकी कभी सेल आउट ही ना हो और वो पैसे आपके ब्लॉक हो जाएं।
तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है nft बाय करते वक्त। सबसे पहले उस nft का यूज़ केस क्या है या यूटिलिटी क्या है। मैं आपको एग्जांपल देना चाहूँगा। एक nft जो मैंने रिसेंटली बाय की थी वो थी कोकोस की। तो कोकोस की जो मैंने nft बाय की थी, अब उसकी यूटिलिटी ये है कि मैंने उस nft को माइनिंग पे लगा रखा है और वो हर दस दिन में दस कोकोस वो मेरे लिए माइन करके देता है। तो अप्रॉक्सीमेटली इन टू मंथ्स वो nft अपनी जो प्राइस है वो भी कवर कर लेगी और उसके बाद जो nft है वो मेरी nft फ्री हो जाएगी। तो आप इस तरीके से आप अगर कोई भी nft प्लान करते हैं तो आपने ये देखना ज़रूरी है कि उस nft की यूटिलिटी क्या है, क्या आपको वह nft प्रॉफिट दे सकती है या सिर्फ आप सब लोग nft बाय कर रहे हैं तो आपने कोई भी nft उठा ली और आपने उसमें पैसे आपने डाल दिए और वो आपके ब्लॉक हो गए, क्योंकि अगर उस nft का कोई यूज़ केस नहीं है तो वो ऐसे ही आपके कलेक्शन में पड़ी रहेगी, उसका कोई बायर नहीं होगा। सो गाइज, अभी का जो हॉटेस्ट ट्रेंड है nft प्लस ब्लॉकचेन गेमिंग, इन दोनों का कंबाइंड एक जो पैकेज है वो आया है, उसका नाम है myneighbouralice. और सबसे बड़ी जो न्यूज़ है कि इस प्रोजेक्ट की डायरेक्ट लिस्टिंग हो रही है बाइनेंस पे। यूनिस्वैप पे भी ये लिस्ट नहीं हुआ, किसी एक्सचेंज पे कभी लिस्ट नहीं हुआ, डायरेक्ट बाइनेंस लिस्टिंग हो रही है। आप अगर इसके टोकन्स आप अगर बाय करना चाहो तो आप अभी बाय नहीं कर सकते, सिर्फ आप माइन कर सकते हो। और आपने माइन कैसे करना है, आपको आपके पास होने चाहिए बी एन बी या बी यू एस डी या C H R token. C H R token का प्राइस मैं देख रहा था, सी एच आर टोकन का प्राइस ऑलमोस्ट एक दिन में डबल टू एक्स हो गया, just because of this gaming and N F T platform. तो सबसे आसान तरीका है कि आपके पास कुछ बी यू एस डी या बी एन बी होने चाहिए, आपने बाइनेंस पे जाके उनको स्टेक करना है और बदले में आप इसके जो नेटिव टोकन है एलिस वो आप माइन कर सकते हो। अब थोड़ा सा मैं आपको जो ये गेमिंग प्लेटफॉर्म है उसके एट्रीब्यूट्स आपको बता देता हूँ। So guys, myneighbouralice जो है एक मल्टीप्लेयर ब्लॉकचेन गेम है जो कि कुछ लोग नहीं बल्कि हज़ारों लाखों लोग एक साथ एक टाइम पे खेल सकते हैं। तो ये एक वर्चुअल लैंड है जहाँ पे आप अपना एक प्रॉपर्टी आप बाय कर सकते हो, आप एक आइलैंड आप बाय कर सकते हो। और जो इसकी सबसे अच्छी चीज़ मेरे को लगी कि आप वहाँ पे अपने पेट्स जो है, आप कोई एक पेट आप बाय कर सकते हो और आप एक अपनी ही एक अलग दुनिया आप यहाँ पे बना सकते हो। थोड़ा सा गेम के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो इस गेम के हैं चार एट्रीब्यूट्स। पहला है एवेटार्स, जिसमें कि आप कोई फेवरेट एवेटार आप इसमें पिक कर सकते हो। सेकंड है वर्चुअल आइलैंड। वर्चुअल आइलैंड अगर आपको कंपेयर करना है तो आप कंपेयर कर सकते हो सैंडबॉक्स से या डी सेंट्रल लैंड से, जहाँ पे आप कोई एक प्रॉपर्टी आप बाय कर सकते हो अपने पसंद की। Depending upon the property, depending upon the location, उसका जो है प्राइस सेट होगा। प्लस ऑलरेडी अगर उसको कोई ओन करता है, अगर वो सेल कर रहा है, किस प्राइस पे सेल कर रहा है, तो वो आपको नेगोशिएट आपको करना पड़ेगा, ये देखना पड़ेगा ऑफर्स में क्या-क्या अवेलेबल हैं। थर्ड जो एट्रीब्यूट है वो है इन गेम एसेट्स। बहुत सारे गेम गेमर्स जो हैं उनको मालूम होगा कि इनसाइड गेम आप बहुत सारे ऐसे एसेट्स होते हैं कि जो आपको स्पेशल प्रिविलेजेस, स्पेशल पावर्स आपको देते हैं, which are very very exclusive. तो इन गेम बहुत सारे एसेट्स ऐसे हैं जो आप इसमें आप बाय कर सकते हो। फॉर एग्जांपल, अगर आपके पास कोई स्पेशल वेपन है तो वो वेपन आपको आइलैंड में अपने आप को प्रोटेक्ट करने के काम आएगा, मगर आपको वो वेपन जो है आपको बाय करना पड़ेगा। और जो फोर्थ एट्रीब्यूट है इस प्लेटफॉर्म का वो है Alice टोकन। तो Alice टोकन जैसे कि मैंने बताया उसकी माइनिंग स्टार्ट होगी बाइनेंस पे टेंथ ऑफ मार्च से आप इसको माइन कर सकते हो और फिफ्टींथ ऑफ मार्च से इसकी ट्रेडिंग स्टार्ट होगी। एंड गाइस, मेरा जो अनुमान है, कैलकुलेशन है, हो सकता है गलत भी हो, लेकिन मुझे लगता है कि it is going to be very very exclusive and बहुत हमें इसमें अच्छा प्राइस एक्शन देखने को मिलेगा ट्रेडिंग के टाइम पे fifteenth of March. Guys, project के पार्टनर्स आपको बता देता हूँ। प्रोजेक्ट के पार्टनर्स जो हैं, सैंडबॉक्स ऑलरेडी बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है nft के फील्ड में। Then blockchain game alliance BGA, maker DAO, Bounce, Bounce specially for buying of digital assets, ARPA, Bella protocol and Anchor. तो ये सारे सब बड़े-बड़े नाम हैं, आपने सुने होंगे।
After the piece of land has been purchased from Alice or in the marketplace, players can change the form of the terrain and decorate it with various in-game items such as houses, lakes, decoration, animals, plants and other things that can be purchased additionally. तो आपने जब आपने लैंड आपने ख़रीद लिया यहाँ पे, उसके बाद आप यहाँ पे अगर कुछ डेकोरेशन आइटम्स, कुछ प्लांट्स या कोई भी चीज़ें जो आप, जिससे आप अपना ये वर्चुअल स्पेस आप डेकोरेट करना चाहते हो, आप एडिशनली आप परचेज़ कर सकते हो। तो गाइस आपको सिर्फ Alice टोकन आपको यहाँ पे स्पेंड नहीं करने हैं इस आइलैंड में, आप Alice टोकन्स जो हैं आप अर्न भी कर सकते हो, क्योंकि रेगुलर, रेगुलरली कुछ कॉन्टेस्ट और कुछ पार्टिसिपेशंस ऐसे होंगे जिसमें आप पार्टिसिपेट करके इन गेम कॉन्टेस्ट आप Alice टोकन्स आप अर्न कर सकते हो। प्लस Alice जो टोकन है वो एक गवर्नेंस टोकन भी है, तो आपको जो है एक वोटिंग राइट भी मिलता है Alice टोकन होल्डर होने का। तो गाइस ये जो है टोकनॉमिक्स है, थोड़ा टोकनॉमिक्स मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि जो पर्पस है वो सिर्फ गेम और NFTs का डिटेल बताने का है आपको। तो गाइस ये बता देता हूँ कि अगर आप पेट लवर हैं तो कौन-कौन से पेट आप इस आइलैंड पे आप अडॉप्ट कर सकते हैं या आप बाय कर सकते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे हैं सिक्स पेट्स जो कि जिनके डिटेल मैं आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन से हैं। और इसमें 255 एनिमल्स थे टोटल, जिसमें कि सिक्स एनिमल्स के फॉर्म में ये थे जो कि आप बाय कर सकते हो और जो कि सेल और रीसेल पे अब अवेलेबल होंगे। और जो प्लेटफॉर्म है बाय करने का वो था बाउंस फाइनेंस। बाउंस फाइनेंस क्या है, एक ऑक्शन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप डिजिटल एसेट्स आप बाय और सेल कर सकते हो। Plus presenting the Alice farm crew. तो गाइस जो सिक्स एनिमल्स आपको इस आइलैंड पे मिलेंगे उनसे मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करा देता हूँ।
तो जो पहला एनिमल है Berta. Berta is a famous archipelago cow. तो ये एक काउ है जो कि आपको इस आइलैंड में बहुत यूज़फुल रहेगी। सेकंड जो एनिमल है वो है Helga the sheep. Additionally any sheep garden in the archipelago. Third जो पेट है वो है हमारा हैरल्ड अ डॉग, जो कि मेरे को सबसे क्यूट लगा इसमें। अगर कोशिश करूँगा मैं कि अगर मैं इसको बाय कर पाया, अगर प्राइस ओवर प्राइस्ड नहीं हुई तो। फोर्थ जो पेट है वो है mister Royalty, and I think it's a pig. Fifth is a Doctor Hilton, a duck, and the last one is Gertrude the unicorn. तो गाइज़ ये पेट्स हैं जो कि आपको इस आइलैंड में बहुत काम आने वाले हैं और आपको एक बहुत अच्छी कंपनी मिलने वाली है अपने वर्चुअल लैंड में। तो गाइज़ थोड़ा मैं ऑक्शन और बाइनेंस लिस्टिंग के बारे में भी आपको डिटेल्स बता देता हूँ इसके। तो गाइज़ अगर आप बाइनेंस अनाउंसमेंट में आप आएंगे तो आपको मिल जाएगा अनाउंसमेंट सेक्शन में introducing myneighbouralice on binancelaunchpool. You can farm Alice token by B N B, B U S D and C H R tokens. तो सी एच आर मैंने जैसे कि बताया ऑलरेडी टू एक्स हो चुका है, तो बेटर यही होगा कि आप बी एन बी या बी यू एस डी स्टेक करके आप एलिस टोकन्स को आप माइन करें। तो माइनिंग जो स्टार्ट होगी वो होगी टेंथ ऑफ मार्च से स्टार्ट, और ट्रेडिंग जो स्टार्ट होगी वो होगी फिफ्टींथ ऑफ मार्च से स्टार्ट। टोकन का नाम है एलिस, एंड इन टोकन्स को आप बाइनेंस पे है तो बेप ट्वेंटी में आप इनको आप माइग्रेट कर सकते हो अपने गेमिंग प्लेटफॉर्म पे। तो गाइस अभी के लिए इतनी ही मैं इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ। बाकी आप हमारे telegram हैंडल से आप कनेक्ट कर सकते हो और आपके कोई भी डाउट्स हैं तो आप हमारे ग्रुप में आके आप वो पूछ सकते हो। So thank you for your time, have a great day.